और question देख लेते हैं, find middle terms in the expansion of 2x minus 3y की power 28, तो इसकी power कितनी है, even power है, तो इसका मतलब इसमें मारे पास कौन सी term आएगी, 28n upon 2 plus 1, तो 28 upon 2, 14 plus 1, 15th term, तो इसका मतलब T15 इसकी middle term होगी, तो T15 इतनी में जाएगी, ncr, 28c14, क्योंकि यह तो r plus 1 होता है, तो 28c4 into minus 3y की power 28c14, और यहां पर जाएगा minus 3y की power 14, और यहां पर जो first term है, 2x, उसकी power कितनी हो जाएगी, 28 minus 14, that is equal to 14, तो जो भी answer होगी, तो यह हमरे पास term आगी, that is the middle term, ठीक है, as the next दे रखा है, find middle term in the expansion of 3x square plus 5 upon xq की power 31, तो that means, अगर 31 है, तो total term कितनी हो जाएगी, 32, जब total term 32 हो जाएगी, तो हमारे middle term क्या आएगी इसमें, middle term कौन कौन सी आएगी, ठीक है, तो इसमें हमारे पास 2 middle terms आएगी, 2 middle terms, correct, तो दो middle term कौन सी होंगी, n plus 1 upon 2th term, and n plus 3 upon 2th term, तो 31 plus 1 upon 2, that means 16th term, यह हो जाएगी 17th term, तो इसका अदा हम T 16 निकालें, और T 17 निकालें, तो जब T 16 निकालेंगे, तो R की वाली होगए 15, तो यहाँ पर रिख लेते हैं, 31 C 15, into 5 upon X Q की पार 15 हो जाएगा, और जो first term है, 3 X square, इसकी पार कितनी हो जाएगी, 31 minus 15, that is equal to 16, तो एक तो यह आगया, और जो next middle term है, इसमें हमारे पास R की वाली हो क्या आगई, what is the value of R 16, तो यह हमारे पास आगा, 31 C 16 into 5 upon X Q की पार 16 into, जो first term है, 3 X square, उसकी पावर 31 minus 16, that is equal to 15, तो यह answer हो गया, ठीक है, एक और इदी question देखते है, coefficient of second, third and fourth term in the expansion of 1 plus X to the power 2N are in AP, AP यह आदला अधिमेटी प्रोग्रेशन, then, कुछ लिक रखा है, इसमें, यह हमारा solve कोर के आना चाहिए answer, N की को यह equation दे रखिए हमारे पास, in degree 2, यह हमारे पास कुछ solve कोर के आना चाहिए answer, ठीक है, तो coefficient of second, third and fourth term, तो जो second term है इसमें, तो second term क्या जाएगी, 1 plus X की पार 2N है, तो second term तो हमारे पास 2N C1, third term क्या हो गई, 2N C2, और fourth term क्या हो गई, 2N C3, that means coefficients, हम coefficient की बात कर रहे हैं, coefficient of second term, coefficient तीसरे term का, coefficient चौछे term का, तो इस अब AP में हैं, तो AP में होने का मतलब क्या हुआ, कि अगर मैं इसका twice करूँ, वो इसके और इसके सम के बराबर होना चाहिए, तो इसका मतलब, मैं गर करता हूँ, यहां पे, 2N C1 की वाली गज़़गा हम निकाल लेते हैं, तो यह इतना आ जाएगा, यह तो आ जाएगा हमार पास, 2N C1 कितना हुआ, N C1 कितना होता है, N, तो that is equal to, 2, 2N C1 कितना होगा है, इस इक्वल टू 2N, ठीक है, अब इसके बराबर लेते निकालते हैं, N C2, तो मैं पता है इसके वेलिए क्या होती है, N into N-1 upon 2, और इसके वेलिए क्या हो जाएगी, N into N-1 into N-2 upon 3 into 2 into 1, that is equal to 6, ठीक है, तो यह तीनों टर्म्स AB में हैं, यह तीनों टर्म्स किसमें, AB में हैं, ठीक है, तो इसका आतला यह हुआ, कि अगर मैं इसका twice कर दूं, वो इन दोनों के समके बरावर होगा, that means twice of middle term, तो twice of 2N into 2N-1 upon 2, is equal to first term plus last term, ठीक है, upon 6, अब solve करते हैं, यह 2 से तो यह 2 चले गया, 2 and sub में common आ रहा है, तो 2 and sub में इसे cancel कर दिया, यह 1 हो गया, इसको अगर हमें solve करना है, तो solve करने के लिए बचके हमारे पास, यहाँ पे, 2N-1, यहाँ पे 1 है, अगर पूरा LCM दे रहे हैं, तो यहाँ पे 6 हो जाएगा, तो इससे यहाँ पे 6 लिएते हैं, और इस 6 को इधर ले जाते हैं, तो 2N-1, इन्टो 6, इन्टो 6 प्लस 2N-1, इन्टो 2N-2, तो इससे solve किया, तो हमारा जो result आ गया, वो आ गया, 4N-18N, प्लस 14 इन्टो 0, और यहाँ से जो result आ गया, 2N-9N, प्लस 7 इन्टो 0, तो यह हमारा answer आ गया, थोड़ा सा land दिए, क्योंगी calculations हैं, otherwise तो procedure is simple, ठीक है, चलिए, last question और देखते हैं, तो question का simple है, कि हमें coefficient निकालना है, x की पार माइनस 15 का, in the expansion of 3x square, माइनस b अपान 3x cube की पार 10, तो फिर यह देखने में बड़ा अजीब लग रहा है, मैं कर क्या रहा हूँ, अगें मैं से 1-something की पार में change कर रहा हूँ, तो हमने यहाँ पर लिख लिया, यह जो term है हमें, यह आजाएगा 3x square की पार 10 तो भार common आ गया, अंदर आजाएगा 1-b अपान 9x5 की पार 10, correct, तो हमें चाहिए x की पार minus 15, तो भार तो है, बहार से मारे पार की आ जाएगा, x की पार 20, अगर आजाएगा यह जाएगा, तो अंदर ते में चाहिए, इसकी पार minus 35, so that means, अपान में मेरे पार पार रहने ची 35, तो 35 कैसे आएगा, अगर इस term को में 7 times करता हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर मैं x की पार 5 को 7 करता हूँ, तो यह मेरे पार 35 दे जाएगा, और यह denominator में है, और उधर हमरे पास 20 है, x की पार 20 वो numerator में है, तो हमरे पार सॉलूशन आ जाना चाहिए, तो यहाँ पे, हम अगर बात करें, कि यहाँ पे 7, इसकी पार 7 अगर है, तो हमरे पास टम क्या होगी, तो लेटर से मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, बी अपॉन 9 x 5 की पार 7, तो मुझे पता है, यहाँ पे मेरे पास क्या होता है, n c r, तो n to head 10, into c, और r की वेल्यूव की तिन जाएगी 7, तो 10 c 7, into y की पार 7 होता है, यह मेरे पास क्या है, odd power है, तो minus sign एक आगे आएगा, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास है, 3 x square की पार 10, तो यह आजाएगा, 3 x square की पार 10, हमें तो coefficient निकाल ला है, तो coefficient आजाएगा, मेरे पास minus 1 तो पहले आगया, 10 c 7 का मतलब 10 c 3, तो इसे मेरे सकते हैं, 10 x 9 x 8 upon 3 x 2 x 1, यहाँ से क्या coefficient आगया, 3 की पार 10, ठीक है, और यहाँ से क्या आगया, B upon 9 की पार 7, मतलब 3 की पार 14, इसे solve कर लिया, तो यह हो गया, 3, 3 x 9, 2, 4 x 8, तो minus 40 x 3 की पार, 11 upon 3 की पार 14, तो यह आगया, minus 40 upon 3 की पार 3, is equal to 27, into, इधर B की पार 7 भी आएगा, into B की पार 7, तो यह result आगया, तो जितनी प्रैक्टिस करेंगे, उतना जल्दी आप pushing को solve कर पाएंगे, and this is a easy chapter, binomial theorem, scoring, तो अगर like, अगर आपको यह अच्छा लगा, तो इसे subscribe करें, like करें, और मैं ऐसे ही, NDA के लिए, और Air Force के लिए, वीडियोज अपलोड करूँगा, और आपकी queries को लेता रहूँगा, thank you, thank you very much,